namaskar doston, swagat hai aapko hamare channel Keshav electric par. देखिए दोस्तों, ये 5kv का alternator है और इसका हमने दो गो दो field coil बनाया हूँ। और इसका ये जो देख रहे हैं वो लीड वाला वायर है जो बाहर की ओर निकलता है। और इसका कनेक्शन जो है दोस्तों किस प्रकार से करना है वो मैं समझा देता हूँ। देखिए दोस्तों, इसका कनेक्शन जो होता है सो आउटर टू आउटर और इनर टू इनर होता है, ठीक है। या तो साधारण भाषा में कहें 1 से 3, यानी कि जहाँ जिस पॉइंट को हमको जोड़ना है उससे अगला वाला जस्ट छोड़ देना है, उसके अगला वाला में जोड़ देना है, ठीक है दोस्तों। यानी कि आउटर टू आउटर और इनर टू इनर, तो इस प्रकार से जोड़ना है दोस्तों। और जिस तरह से मोटी वाली तार को जोड़ेंगे उस तरह से पतली वाली वायर को भी जोड़ेंगे, उस सेम टू सेम कनेक्शन वैसे ही होगा दोस्तों। और देखिए पहले इस पर स्लीव डाल लेंगे 3 नंबर जो इसके ज्वाइंट पर चढ़ जाए, तो इसको जो है दोस्तों हम जोड़ते हैं। ज्वाइंट अच्छी तरह से प्रॉपर एक कम से कम ज्वाइंट 1 इंची लग, लगना चाहिए दोस्तों, ठीक है। और ये ज्वाइंट प्रॉपर होना चाहिए। ज्वाइंट में फॉल्ट अगर रहेगा या ढीला हो जाएगा ज्वाइंट तो दोस्तों ये जो शॉर्ट लगाने के बाद जो पकड़ता रहता है करंट, किसी किसी डायनेमो में देखते होइएगा जो डायनेमो पुराना हो, हो जाता है तो उसमें देखिएगा शॉर्ट लगाने के बाद करंट देता है, तो वो ज्वाइंट ढीला हो, हो जाता है या कुछ गंदगी के कारण भी ऐसे हो जाता है या लूज हो जाता है, इसके कारण भी ऐसा होता रहता है दोस्तों। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए ज्वाइंट प्रॉपर कम एक डेढ़ इंची होना चाहिए, मोटा वायर या पतला वायर दोनों का दोस्तों, ठीक है। तो देखिए इसको थोड़ा हम इंसुलेशन हटाने के लिए इसको जला देते हैं। पतली वाला वायर है तो ये जल जाएगा और इंसुलेशन भी इसका हट जाएगा। तो इसको जो है ज्वाइंट करने के देते हैं। तो जिस प्रकार से मोटा वाला वायर को ज्वाइंट किए हैं उसी प्रकार से पतला वाला वायर को भी करेंगे। और दोस्तों हमारे channel पर यदि आप पहली बार आए हैं तो हमारे channel को subscribe ज़रूर कर लें। मेरे channel पर इसी प्रकार के video लाता रहता हूँ, मोटर, पंखा, मिक्सचर, ग्राइंडर, कटर, इस सब का रिपेयरिंग का video मैं लाता रहता हूँ। तो देखिए दोस्तों, इसको हमने पतली वाली वायर को ज्वाइंट कर लिया है और इसको जो थोड़ा बड़ा है उसको हम काट देंगे और इस पर स्लीव चढ़ा देंगे। तो और यदि आप मेरे आसपास, जैसे कि मेरा शॉप हो गया दोस्तों चरौत में सरकारी हॉस्पिटल के सामने, ये आपके पास मोटर, पंखा, मिक्सचर, ग्राइंडर इत्यादि रिपेयरिंग करवाना हो तो आप आ सकते हैं। और मेरे दुकान से आसपास है तो यदि आप बाहर से देख रहे हैं दूसरे जगह से जो, तो आप ये देख कर के भी सही कर सकते हैं दोस्तों कि किस प्रकार से है।
तो अब रह गया दोस्तों ये मेरा चौथा फील्ड कॉइल का कनेक्शन करना। तो ये देखिए चौथा को करने के लिए दोस्तों इसका पहले इंसुलेशन हटाएँगे और उसमें स्लीव आठ नंबर स्लीव डालेंगे दोस्तों। और देखिए इसमें भी तीसरा और चौथा के बीच में जो दोस्तों एक लूप मैंने छोड़ दिया हूँ, वो लीड के लिए निकल जाएगा। और आप देख सकते हैं प्रॉपर किस तरीके से इसको हाथ से पहले जोर ज्वाइंट कर लेंगे, इसके बाद पिलास से दबा कर बैठा देंगे इसको दोस्तों, ठीक है। तो ज्वाइंट करने का तरीका देख लीजिए दोस्तों, इसको जो है सो पूरा प्रॉपर तरीका से इसको बैठाना है। तो देखिए दोस्तों इसको हमने ज्वाइंट कर लिया है और इसको जो फालतू है उसको कट कर देंगे। कट करने के बाद इस पर तीन नंबर का स्लीव लगाएँगे और फिर इस पर आठ नंबर स्लीव चढ़ा देंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये देखिए मैं किस प्रकार से इस पर स्लीव लगाता हूँ और कैसे इसको मैं चढ़ाता हूँ, ठीक है दोस्तों, ताकि ये मेरा शॉर्ट सर्किट या जॉइंट फेल ना हो दोस्तों। एकदम काहे कि डायनेमो एक बार खुलने के बाद दोस्तों पाँच साल सात साल इतना दिन का इसका लाइफ होता है, इसका दिन इतना दिन के बाद ये सब ख़राब होता है। तो इसमें काम जो है दोस्तों थोड़ा परफेक्ट कीजिए, इत्मीनान से कीजिए और धरफरा के डायनेमो आप कभी नहीं बनाइए दोस्तों, नहीं तो बहुत परेशानी हो जाता है कभी कभी। तो देखिए हो गया। और जैसे वो उसको जॉइंट लगाए हैं उसी प्रकार से इस पतले वाले वायर को भी जॉइंट लगा करके छोड़ देंगे। तो इस पर पहले तीन नंबर स्लीविंग को डालेंगे ऊपर से चढ़ाने के लिए और लूप का लीड का वायर जॉइंट करके निकाल देंगे दोस्तों। यदि आपको इस इसमें ऐसे नहीं समझ में आया है तो मेरे चैनल पर दोस्तों डायग्राम द्वारा भी इसका कनेक्शन समझाया गया है, तो उसका लिंक जो है उस video को जो है मैं इसके एंड स्क्रीन पे लगा दूंगा दोस्तों, आप वहां से भी जा कर के देख सकते हैं। और इसके बाद इसको कभी-कभी इसमें करंट नहीं देता है, परेशान हो जाते रहते हैं आदमी, तो उसके चार्ज कब करना पड़ता है वो सारा जानकारी जो है दोस्तों मेरे चैनल पर उपलब्ध है, आप वहां से जा कर के देख सकते हैं दोस्तों। आर्मेचर वाइंडिंग का भी है, यानी कि डायनेमो का प्रॉपर काम आप कर सकते हैं। डायोड किस प्रकार से लगाते हैं, कौन सा डायोड फेल होता है तो क्या प्रॉब्लम होता है दोस्तों, वो सारा जानकारी इसमें दिया जा गया है, ठीक है। इसमें सिर्फ दोस्तों आपको कनेक्शन समझाया गया है। और देखिए ये हो गया, और जो मेरा ये बच गया चौथा कॉइल से और फर्स्ट पहला कॉइल से एक एक लीड, तो इसको हमने बाहर की ओर निकालना है। और रजिस्टेंस के लिए भी वायर देखिए दोस्तों, रजिस्टेंस भी लगाना है और लोड डायोड का कनेक्शन भी निकालना है। और क्या तो सारा कनेक्शन इसमें हो गया है और इसमें जो लीड का वायर ज्वाइंट करेंगे और निकाल देंगे दोस्तों, ठीक है। और ये दोनों लीड का वायर हो जाएगा दोस्तों तो इसको हमको बाहर की तरफ़ निकाल देना है। और देखिए दोस्तों, एक बार और कनेक्शन चेक कर लेंगे। कनेक्शन करने के बाद क्या है कि मेरा कनेक्शन प्रॉपर हुआ है कि नहीं, इसमें मिस्टेक नहीं करना है दोस्तों। और ये देखिए हो गया। तो video देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। इस channel पर यदि पहली बार आए हैं तो हमारे channel को subscribe करें।